ओड ओड आखिर क्या है यह उड आखिर इस ओड का पर्फूमरी में यूज क्या है क्यों यह इतना डिमांड में रहता है क्यों लोग इसको इतना फसंद करते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखिए और जानिए उद का हर वो सवाल जो आपके दिमाग में है हेलो एवरिवन वेलकम बैक तो और अनादर वीडियो आज हम उद के बारें बात करेंगे जो के सबसे जादा पॉपुलर है पर्फ्यूम इंडर्स्ट्री के अंदर उद एक लकड़ी है एक वुड है जिसको हम अगर वुड के नाम से भी जानते हैं लेकिन जनरली लोग उसे उद ही कहते हैं इसको निकाला जाता है उसको पर्फ्यूमरी इंडर यूज कहते हैं जो बहुत जादा पॉपुलर रेस नाम से आप किसी भी इतर की दुकान पे आप देनल उद कहेंगे तो वह आपको उद का तेल ही देगा I mean वो उद का इतर होता है उद जो है वो काफी जगाओ पर पाये जाता है लेकिन हिंदी उद यानि के इंडियान उद जो है जो आसाम में निकलता है वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है इसके लाग कमबोडिया में भी निकलता है वहां का भी उद जो है काफी पेमर से लेकिन यूजवरी यह देखा गया है कि उद जो सबसे ज़ादा मार्किट में बिखता है वो हिंदी उद बिखता है जो इंडिया से निकलता है अगर हम बात करें उद को किस तरीके से परफ्यूमरी में यूज़ किया जाता है उद को अलग अलग तरीके से ब्लेंड करते हैं कुछ लोग रोस के साथ करते हैं सैफरन के साथ करते हैं एक अपना ब्लेंड तयार करते हैं और उसी ब्लेंड को हर कंपनी अलग अलग तरीके से बनाती है उनकी हर किसी के अपनी कंपोजीशन है एरमेक के पाँच टॉप सेलिंग उद जो हैं जो हम यहीं ब्लेंड करते हैं अपने इन हाउस हमारे वो प्रोडक्ट से उसमें सबसे पहले जो हम उद की बात करें तो वो रिच उद आता है यह रिच उद सबसे ज़ादा पॉपुलर है हमारा सबसे ज़ादा बिखता है तॉप सेलिंग है यह वो ही खुशबू है जो मैंने इस पे वीडियो पहले बना चुकी है और आपने उस वीडियो को बहुत ज़ादा प्यार भी दिया है जो दुबई की उसके बाद अगर हम बात करें तो आता है ब्लैक उद यह जो ब्लैक उद है यह बहुत ही सूधी खुशबू है बहुत ही माइल्ड खुशबू है यह ऐसा नहीं कि आपने लगाया और लोगों के सरदर्द करने लगा इवन उद के इंदर एक पंजंट नोट होता है लेकिन उसको हम जिस तरीके से ब्लैंड करते हैं जिस तरीके हम उसको और चीजों के साथ मिक्स करते हैं तो उसका जो पंजंट एक पील आता है उस चीज को हम बड़ा माइल्ड कर देते हैं जो कभी भी सर में दर्द नहीं करता या किसी को इरिटेट नहीं करता इसके अंदर भी आ जो हमारा उद आता है इसका नाम है अमीर अलूद यह उद जो है यह बहुत स्वीट है जिस तरह एक चाशनी में से एक मिठास आती है खुश्बू आती है वो चीज उद के साथ ब्लेंड की गई है आपको उद का टेच तो मिलेगा ही मिलेगा लेकिन जो हार्शने से ना उद वो इसमें बिलकुल नहीं मिलेगी बहुत ही सूधिंग और बहुत ही प्यारा एक उद का टेच बैक ग्राउंड में चल रहा है और बिलकुल उसके उपर जो एक मिठास है चाशनी की शुगर की एक बर्निंग शुगर जो होता है उसके अंदर जो मिठास एक खुश्बू आ अच्छी तरीके से उद को ब्लेंड किया है और इसमें आपको सबसे ज्यादा जो नोट फील होगा ना हूद के साथ वह रोज का ही होगा रोज सैफरन और इसके बेस नोट में हमने एंबर का भी उसकिया है अब लास्ट जो इतर है हमारा वो है उद खलीफा यह उसकी में परफेक्ट ब्लेंड है रोज का और इसके अंदर टोमेटों की लीफट बहुत अच्छा नोट आता है एक पीच का नोट और इसके जो मिड नोट के अंदर आपको पील होगा वो रोज होगा जैस्मिन होगा बेस में इसके आपको फील होगा सबसे जादा बिखने वाली खुश्बू में एक हमारी खलीफा भी है जो लोग बहुत पसंद करते हैं बहुत जादा डिमांड मेरती है यह पांचो इतर जो है आपको हमारी ओफिशल वेबसाइट पे मिल जाएंगे जो है www.aramac.ia अगर आप डेली में हैं तो डेली में हमारे एक स्टोर है आप अपर आज कोई सी भी खुश्बू खरीद सकते हैं अगर आप वेबसाइट से ओर नहीं कर सकते और आपको परिषानी होती है व्यपसाइट पे जाना और समाँ से ओर roughly जनी जाहें WhatsApp पे आप order प्लेस कर सकते हैं अगर आप स्टोर पे आना चाहते हैं आपको कुछ पूछना है आपको location नहीं मिल रही है तो आप WhatsApp पे हमसे रापता करें नहीं तो आप हमें direct call भी कर सकते हैं हमारा phone number screen पे visible होगा आपको इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए इस वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए तो मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में कुछ नए परफ्यूम्स के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज